हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल Basic Knowledge में। दोस्तों आज के ये जो वीडियो है क्लास 8 के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है, जो परसों यानी 7 जुलाई को सोशल साइंस का एग्जाम लिखने वाले। जी हाँ दोस्तों, इसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखेंगे और हर एक क्वेश्चन को इस प्रकार से समझा देंगे कि अगर आप लोगों को याद भी नहीं होता है तो खुद से लिख कर खुद से समझ के एग्जाम में लिख दोगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं क्या क्वेश्चन है। उससे पहले जितने सारे दोस्त है अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर देना आपकी, ठीक है, ताकि उन लोग भी इससे पढ़ सके और अच्छा कर सके, क्योंकि शेयर करके किसी का अच्छा करोगे तो आपके जरूर अच्छा होगा। और हाँ, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए, अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से करने के लिए, ठीक है। भूल मत जाना यार, सब्सक्राइब कर दो ताकि हर एक वीडियो आप लोग देख पाओ। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं क्या क्या क्वेश्चंस है इसमें। तो सबसे पहला सवाल हम लोग का दोस्तों कि बुनकरों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था, ठीक है। बुनकर यानी कि जो कपड़े बुनते थे उन लोगों को किस चीज़ का सामना, किस चीज़ का समस्या हो रहा था उस वक्त। तो देखिए, बुनकरों को ब्रिटिश उद्योगों में बने कपड़ों से मुकाबला करना पड़ता था, यानी कि ब्रिटिश उद्योग जो ब्रिटिश फैक्ट्रियाँ थी, ठीक है, विदेश, वो लोग क्या करता, वो लोग भी कपड़ा बनाता था और फैक्ट्री में जो दोस्तों कपड़ा बनता है, ठीक है, वो काफ़ी सस्ते दामों में मिल जाता था। देखो यहाँ पर क्या हुआ कि बुनकरों को ब्रिटिश उद्योगों में बने कपड़ों से मुकाबला करना पड़ता था जो सुंदर और बहुत ही सस्ते होते थे, क्योंकि वो फैक्ट्री में बनती थी, ठीक है। भारत से कपड़े के निर्यात पर भारी टैक्स लगा दिया गया, जबकि इंग्लैंड से आयात पर छूट दी गई थी। समझ रहे हो, यहाँ पर भारत से निर्यात, निर्यात मतलब होता है जब अपने देश से कहीं बाहर दूसरे देश में भेजा जाता है उसे बोलते हैं निर्यात, और जब दूसरे देश में हमारे देश में लाया जाता है उसको बोलता है आयात। समझ रहे हो, आयात मतलब आना, निर्यात मतलब जाना। तो वही भारत से कपड़े के निर्यात पर भारी टैक्स लगा दिया गया था, मतलब भारत से अगर कहीं विदेश कपड़ा तो उस पर बहुत अच्छा खासा टैक्स लगता, और जबकि इंग्लैंड से जो कपड़े आते थे हमारे देश में, ठीक है, उनको बहुत ही सस्ते दाम मतलब छूट दी गई थी, उसमें कोई टैक्स नहीं लगता था आने पर। इस प्रकार मांग घटने के कारण बुनकरों के सामने आजीविका की समस्या पैदा हो गई और अपना पेशा छोड़कर वे खेती और मजदूर बन गए। समझो यहाँ पर हुआ क्या, क्योंकि जब यहाँ पर टैक्स बढ़ा दिया गया तो अब अगर टैक्स बढ़ा दिया गया तो कपड़ों को दामों में वृद्धि हो जाएगी, क्योंकि किसान को पहले टैक्स देना पड़ता था ना, तो इस वजह से वो कपड़ों का दाम भी ज़्यादा रखता था। और जबकि इंग्लैंड के जो उद्योग थे वहाँ के जो कपड़े थे उस पर कोई टैक्स नहीं लगता था आने के लिए, ठीक है, तो वो क्या, वो सस्ते दाम में बेच देते थे। और जबकि इसलिए क्या इंग्लैंड के कपड़े सभी खरीदने लगे। अगर सेम जाहिर सी बात है ना, अगर आपको सस्ते दाम में कपड़े मिले तो आप महंगे कपड़े क्यों खरीदने जाओगे। तो ये चीज़ें हुआ यहाँ पर। और जितने सारे भारत के बुनकर थे सभी के सामने आजीविका की समस्या उत्पन्न हो गई, मतलब खाने पीने के लिए भी उनके पास अब पैसे नहीं होने, जीवन यापन करना भी उनके लिए दिक्कत होने लगा। तो उन्होंने जो बुनकर का पैसा था उसको छोड़ दिया और खेतीहर मजदूर बन गए, यानी खेतों में काम करने लगे। समझ गया। वुड्स स्टील बेहतर क्यों माना जाता था? देखिए वुड्स स्टील क्या होता है। वुड स्टील लोहे को लकड़ी के कोयलों के साथ मिलाकर, देखो क्या बोल रहा है कि वुड स्टील लोहे को लकड़ी के कोयले के साथ मिलाकर मिट्टी की छोटी छोटी हांडियों में रखकर प्रगलन द्वारा तैयार किया जाता था। किसमें? कि मिट्टी की छोटी छोटी हंडी में उसको रखकर, प्रगलन मतलब गला करके, ठीक है, तो वुड स्टील को गला करके, किसमें? छोटी छोटी हंडियों में गला करके, किसके साथ? तो लकड़ी के कोयले के साथ गला करके इसको तैयार किया जाता था। इस प्रकार जो स्टील बनता था ना काफ़ी सख्त और मजबूत होता था। क्या छोटी हंडियों में जो मिट्टी यहाँ पर जो गलाया जाता था ठीक है, स्टील लोहे को, तो उससे जो स्टील बनकर तैयार होता था वुड स्टील, वो काफ़ी मजबूत और सख्त होता था। और इससे बनी तलवार इतनी पैनी होती थी, मतलब इतनी धारदार होती थी ना कि लोहे के कवच को भी आसानी से चीर देती थी, समझ रहे हो, मतलब इतनी धारदार होती थी कि लोहे के कवच को मारो तो उसको भी चीर देती थी। इसलिए वुड स्टील को बेहतर माना जाता था। अगला सवाल देखो क्या है दोस्तों, यहाँ बोल रहा है कि भारतीय कपड़े विश्व भर में क्यों प्रसिद्ध थे। देखो भारतीय कपड़ा प्रसिद्ध था, क्यों था? तो भारतीय कपड़े लंबे समय से अपनी गुणवत्ता और बारीक कारीगरी के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध थे। लव देखिए भारतीय कपड़े क्या लंबे समय से अपनी गुणवत्ता मतलब क्वालिटी, मतलब फटेगा नहीं भैया, समझ रहे हो, और बारीक कारीगरी मतलब बहुत ही अच्छी तरीके से कारीगरी की गई थी और हाथ से लिखावट किया गया था, छपाई की गई थी। यहाँ के मलमल अपनी बारीक बुनाई के लिए मशहूर थी। मलमल जो कपड़ा होता है दोस्तों, बारीक बुनाई मतलब इतने छोटे छोटे बारीक बहुत ही अच्छे डिजाइन बुनाई होती थी, मशहूर थे। यहाँ पर कुछ नाम दिया गया, जैसे जामदानी बुनाई, पटोला बुनाई, बंडाना डिजाइन आदि की यूरोपीय बाजार में व्यापक मतलब बहुत ज़्यादा मांग थी। ये जो बुनाई है इन सब का बहुत ज़्यादा यूरोपीय बाजारों में मांग थी उस वक्त, ठीक है। और भारतीय कपड़े अपनी छपाई डिज़ाइन आदि के लिए तो विश्व भर में प्रसिद्ध थे ही। साथ ये देखिए हाथ से बुने हुए कपड़े बहुत ही सुंदर दिखते थे तथा टिकाऊ भी थे। मतलब हाथ से डिजाइन करके इस तरह से बनाता था, हाथ से डिजाइन करते थे, जबकि मशीन में ऐसा डिजाइन हो नहीं पाता था। और बहुत ही बारीक कारीगरी होती थी, हाथ से छोटे छोटे डिजाइन होते थे, बहुत अच्छे अच्छे डिजाइन बनते थे और इसलिए अब विश्व में क्या प्रसिद्ध थे। मेन क्या था, हाथ से बुनते थे, ठीक है, बहुत ही अच्छी डिजाइन होती थी, छपाई होती थी और प्लस में इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी, मतलब जल्दी फटती नहीं थी, ठीक है, देसी सामान था इसलिए। अगला सवाल देखो क्या है कि टिस्को की स्थापना क्यों की गई। देखो 19वीं सदी में भारत आमतौर पर ब्रिटेन में बने स्टील का आयात कर रहा था। मतलब 19वीं सदी में क्या कर रहा था, भारत में तो स्टील को था नहीं, ठीक है, कोई उस तरह का फैक्ट्री भी नहीं थी। तो उस वक्त भारत क्या करता था, ब्रिटेन में जो स्टील बनता था उसको आयात कर रहा था, मतलब हमारे देश में लाता था, आयात मतलब लाना। यहाँ लौह अयस्क व कोयले के विशाल भंडार थे और हमारे देश में क्या लौह अयस्क की कमी नहीं है, कोयले का भी भंडार है, सिर्फ क्या स्टील बनाने की देरी थी। तो समझ लो यहाँ लौह अयस्क और कोयले के विशाल भंडार थे, लेकिन इसे निर्यात किया जाता था, ठीक है। लेकिन क्या लोहा अयस्क और कोयला क्या करता था, विदेश भेज दिया जाता था और विदेशी लोग इसका यूज़ करके फिर स्टील बनाते थे, समझ रहे हो। विदेशी लोग पहले तो भारत से कोयला खरीदा, लोहा खरीदा, फिर उसको जाकर अपने देश में क्या बनाया, स्टील बनाया, फिर वही चीज़ को भारत को बेच दिया। तो भारत के दिमाग में आया क्यों ना भाई हम ही लोग उसी स्टील और उसी लोहे और कोयला का यूज़ करके अपने देश में स्टील बना दे, ठीक है। तो देखो क्या हुआ, भारत में रेलवे के विस्तार से इस्पात की मांग काफ़ी बढ़ गई। अब रेलवे का विस्तार होने लगा, रेलवे लाइन बिछने लगी, तो इस्पात की मांग में भारी वृद्धि हो गई और इतना ज़्यादा विदेश से निर्यात करना, आयात करना दिक्कत वाला बात था। इस मांग की पूर्ति और व्यापारिक लाभ को देखते हुए टिस्को की स्थापना की गई। और इसकी मांग की पूर्ति, जब इतना ज़्यादा इस्पात मतलब स्टील की मांग थी, इसकी पूर्ति के लिए और व्यापारिक दृष्टि लाभ को भी, मतलब अब बिजनेस करेगा तो लाभ तो होगा ही, ठीक है, क्योंकि अब जो भारत पहले विदेश से मंगाया करता था स्टील, अब वो क्या भारत में ही उत्पन्न होने लगा, तो जिसको भी जरूरत पड़ता था भारत में ही मिल जाता था। तो एक बहुत बड़ा व्यापार क्षेत्र उभर गया। प्रथम विश्व युद्ध की बढ़ती मांग ने इसके विकास को और बल दिया। इसका 90% स्टील ब्रिटिश सरकार ही खरीद लेती थी। समझ रहे, जब टिस्को ने स्टील बनाना शुरू किया तो 90% स्टील क्या ब्रिटिश सरकार ही खरीद लेती थी, जो प्रथम विश्व युद्ध था उस वक्त। तो इस प्रकार काफ़ी बिजनेस भी बढ़िया चला और भारत का भी जो विदेश से मंगाते थे वो चीज़ भी बंद हो गया, भारत में मिलने लगा सारा चीज़। समझ गया। अगला सवाल है, लक्ष्मीबाई अंग्रेजों के विरुद्ध क्यों लड़ी? लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों के विरुद्ध क्यों लड़ी? देखिए, लॉर्ड डलहौजी ने हड़पो नीति के तहत गोद लेने की प्रथा को अवैध घोषित कर दिया। मतलब अब कोई भी गोद लेकर किसी को राजा नहीं बना सकता। पहले क्या होता था ना, मान लीजिए किसी का अगर पुत्र नहीं होता था, पुत्र नहीं होता तो वहाँ क्या राजा बनाने के लिए पुत्र को गोद लिया जाता था, जिसको बोलते दत्तक पुत्र। तो लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया, हड़पो नीति के तहत गोद लेने की जो प्रथा थी उसे अवैध घोषित कर दिया कि अब कह दिया कि अगर कोई राजा है वो गोद लेकर किसी को राजा नहीं बना सकता है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के दत्तक पुत्र को अंग्रेजों ने राजा मानने से इनकार कर दिया और रानी लक्ष्मीबाई क्या उसके जो दत्तक पुत्र थे उनको अंग्रेजों ने राजा मानने से इनकार कर दिया और झांसी को ब्रिटिश राज्य में मिला लिया। ठीक है, कहा कि चलो झांसी का कोई राजा नहीं है और जो दत्तक पुत्र है उसको हम राजा नहीं मानेंगे, क्योंकि उसकी जो हड़पो नीति है उसके तहत जो गोद लेकर अगर किसी को राजा बनाया जाता है तो उसको हम राजा नहीं मानेंगे। ठीक है, ये ब्रिटिश सरकार का कहना था। तो रानी लक्ष्मीबाई को बुरा लगा और उसने इसका विरोध किया और लड़ाई शुरू हो गई थी। ठीक है, आप लोग कविता सुनाएंगे बहुत जो अंग्रेजों से लड़ी थी, कोई कविता है ना, चलो कोई नहीं, अभी कविता नहीं पढ़ो, अभी सोशल साइंस पढ़ लो। तो ये चीज़ है। आगे देखो, भारतीय सैनिकों ने नई राइफल का प्रयोग करने से क्यों मना किया था? ठीक है, भारतीय सैनिक जो थे दोस्तों नए राइफल का प्रयोग करने से क्यों मना कर दिया था? तो देखो, नई एनफील्ड राइफल में कारतूस के ऊपरी भाग को मुंह से काट कर बंदूक में भरना पड़ता था। नई राइफल जो आया था दोस्तों उस, ठीक है, उसमें कारतूस भरा जाता था, कारतूस भरा जाता था और कारतूस का जो ऊपरी भाग था उसको मुंह से नोच कर उसको बंदूक काट कर बंदूक में डालना पड़ता था। जनवरी 1857 ईस्वी में हुआ क्या, देखिए, बंगाल की सेना में अफवाह फैल गई। ठीक है, जनवरी 1857 में क्या हुआ कि बंगाल की सेना में यह अफवाह फैल गई कि चर्बी वाले कारतूस में गाय एवं सुअर की चर्बी है। कहा गया कि जिस कारतूस को हम लोग मुंह से फाड़ते हैं और मुंह से काट कर उसे बंदूक में डालते हैं उसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है, जो हिंदू तथा मुसलमान दोनों के धार्मिक आस्था पर चोट थी। और हिंदू लोग क्या करते हैं, गाय को अपनी माता मानते हैं, मुसलमान लोग उसी प्रकार सुअर को मानते हैं। ठीक है, तो ये दोनों की धार्मिक आस्था पर बहुत बड़ी चोट थी और इसी वजह से भारतीय के सैनिकों की नई राइफल का प्रयोग करने से मना। और इसी प्रकार इसीलिए भारतीय के सैनिकों ने क्या किया, जो नई राइफल थी उसका प्रयोग करने से मना कर दिया। बिल्कुल जाहिर सी बात है, जिसका पूजते हो और उसी को मुंह से अगर चबाना पड़े तो फिर समझ रहे हो कि किस प्रकार से ठेस पहुंचेगा धार्मिक भावना को। तो इसीलिए यह हुआ और उसने और इस प्रकार विद्रोह खड़ा हो गया और उसने से और क्या ये राइफल का प्रयोग करने से भारतीय सैनिकों ने मना कर दिया।
मेन कारण क्या था? गाय और सुअर की चर्बी लगा होना, समझ रहे हो। और अगला सवाल हम लोग का कि 1857 क्रांति कब और कैसे हुई। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और इसे जितना सारा क्वेश्चन मैं बताऊं आप अभी वो सारा क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, मैं क्या ही बताऊं, इसलिए अच्छे से देख लो, समझ लो। जब सैनिकों को इस बात का पता चला कि कारतूस यहाँ पे की होगा, ठीक है, कि कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी है, तो सैनिकों ने इन कारतूसों का प्रयोग करने से मना कर दिया। क्या हुआ, जब सैनिकों को इस बात का पता चला कि अरे भाई जो कारतूस को हम लोग मुंह से काट करके भरते हैं बंदूक में, राइफल में, उसमें तो गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है, तो सैनिकों ने क्या किया, सीधा इसका सख्त मना कर दिया कि चलो हम आज से इसका प्रयोग नहीं करेंगे। और बैरकपुर छावनी में मंगल पांडे ने इसके खिलाफ अपने साथियों के साथ विद्रोह भी कर दिया कि ऐसा क्यों, हमारे धार्मिक भावना के साथ ठेस क्यों, हमें इस तरह क्यों दिया जाता था, ठीक है। बैरकपुर छावनी में मंगल पांडे ने क्या किया, वहाँ जो वहाँ सैनिक रहते थे उसको छावनी बोला जाता है, ठीक है। तो बैरकपुर छावनी जो कि मुर्शिदाबाद में है बैरकपुर, वहाँ मंगल पांडे ने इसके खिलाफ क्या किया, अपने साथियों के साथ विद्रोह कर दिया और अंग्रेजों ने मंगल पांडे को फांसी दे दी। समझ रहे हो आप लोग, मंगल पांडे की कहानी सुनी होंगी, एक मूवी भी आया था मंगल पांडे के नाम से, ठीक है। तो अंग्रेजों ने मंगल पांडे को फांसी दे दी। यह सूचना जंगल में आग की तरह फैल गई, हर लोग को पता चल गया कि मंगल पांडे को फांसी दे दी गई। और जिसके कारण 10 मई 1857 ईस्वी में मेरठ में सिपाहियों ने खुले तौर पर विद्रोह कर दिया और इस प्रकार 1857 की क्रांति की शुरुआत हुई, ठीक है। फिर धीरे धीरे हर एक जिले में फैल गई थी। तो ये था दोस्तों आप लोगों का कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, आप लोगों का सोशल साइंस का। अभी और कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लाएंगे, लेकिन उसके लिए आप लोगों को एक चीज़ जरूर करना है, सभी को शेयर जरूर करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ चलो बच्चे पढ़ रहे हैं और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लाऊं। तो हर एक बच्चा जो भी देख रहे हैं प्लीज़ दो काम करना, एक तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दूसरा नेक काम ये करना कि अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर देना ताकि आपके साथ दूसरों को भी लाभ मिले, ठीक है। चलो, so love you all, thank you love you. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।